दोस्तों कि आपको पता है कि भागवान सिर्किष्ण अपने मुकुट पर मोर के पंक को क्यों लगाते हैं दरसल इसके पिछे कई कथाएं हैं जिन में से एक प्रचलित कथा है कि राधा जी के पास कई मोर रहते थे जिससे ही जब सिर्किष्ण मोर अपनी बासुरी बाजाते तब उनके पास आ जाते थे एक बार जब सिर्किष्ण मोर बासुरी बजा रहे थे तब राधा माथा निरित्त करने लगी जिससे की मोर भी निरित्त करने लगे थे और एक मोर का पंक सिर्किष्ण मोर के पास आगिरा और उसे इज़त सही तो वह अपने सिर्पर धारण कर या मान कर कि राधा माता की यह प्रेम है